अहम ने तो किसी को भी नहीं बक्षा। अयोध्या से वापस आने पर मा कौशल्या ने श्री राम से पूछा। रावन को मार दिया। तब भगवान श्री राम ने बहुत सुन्दर जवाब दिया। महा ग्यानी, महा प्रतापी, महा बलशाली, प्रखंड पंडित, महा शिव भक्त चारो वेदों के ग्याता, शिव तांडव स्टोत के रचाईता लंकेश को मैंने नहीं मारा, उसे मैंने मारा है। मैं अहंकार अहम इसने किसी को भी नहीं बक्षा। किन सांसों का मैं इतबार करूं, जो अंत में मेरा साथ छोड़ देंगी। किस धन का मैं अहंकार करूं, जो मेरे प्राणों को बचा नहीं पाएंगी। किस तन का मैं हंकार करूं, जो अंत में मेरी आत्मा के बोज को उठा नहीं पाएगा। भगवान की अदालत में वकालत नहीं होती, और यदी सजा हो जाए, तो जमानत नहीं होती, ग्यान धन और विश्वास तीनों बहुत अच्छे दोस्त थे, तीनों में बहुत प्यार था, एक वक्त आया जब तीनों को जुदा होना पड़ा, तीनों ने एक दूसरे से सवाल कि विशवास चुप था, ग्यान और धन ने विश्वास से पूछा तुम चुप क्यूं हो, विश्वास ने रोते हुए कहा, मैं एक बार चला गया, तो फिर कभी वापस नहीं आओंगा, अपना स्वभाव शूनिके जैसा रखिए बले ही कोई आपको गिनिती में ना ले पर जिसकी बगल में आप खड़े हो जाए उसकी कीमत जरूर बदल देंगे सुन्दर्ता सस्ती है चरित्र महंगा है घड़ी सस्ती है समय महंगा है शरीर सस्ता है सेहत महंगी है रिष्टा सस्ता है निभाना महंगा है सौ काम छोड़कर भोजन करना चाहिए हजार काम छोड़कर स्नान करना चाहिए लाग काम छोड़कर दान करना चाहिए और करोड काम छोड़कर ईश्वर कास मरन करना चाहिए